दिसंबर में इस दिन से शुरू हो रहे हैं खरमास, शुभ कार्यों पर लग जाएगी रोक। धार्मिक दृष्टि से ग्रहों का अत्यधिक महत्व होता है। पंचांग के अनुसार जब ग्रहों के राजा सूर्य धनु और मीन राशि में प्रवेश करते हैं तो खरमास दोष लग जाता है और खरमास की शुरुआत हो जाती है। खरमास के दौरान मांगलिक कार्य जैसे विवाह, मुंडन, छेदन और गृह प्रवेश आदि नहीं किए जाते हैं। माना जाता है कि देवशयानी एकादशी से चतुर्मास लग जाता है और शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। इसके बाद देवउठनी एकादशी आती है, जिसमें एक बार फिर शुभ कार्यों की शुरुआत होती है। इसके बाद अब खरमास लगने पर एक बार फिर मांगलिक कार्यों को करने की मनाही होगी। आपको बता दें कि खरमास 2024 तक चलने वाले हैं। आइए जानते हैं खरमास के शुरू और समाप्त होने की तिथि। पंचांग के अनुसार इस साल 16 दिसंबर गुरुवार की दोपहर तीन बजकर सैंतालीस मिनट पर सूर्यदेव धनु राशि में प्रवेश करेंगे। इसके साथ ही खरमास की शुरुआत हो जाएगी। खरमास एक महीने तक रहेगा और आने वाले साल 2024 में 15 जनवरी सोमवार के बाद खरमास हट जाएगा। खरमास के महीने में विवाह, गृह प्रवेश, घर बनाने जैसे नवनिर्माण कार्य, प्रतिष्ठान, मुंडन या छेदन जैसे मांगलिक कार्य नहीं किए जाते हैं। खरमास के दौरान सूर्य ग्रह बृहस्पति की राशि मीन या धनु में प्रवेश करते हैं, जिसके साथ ही खरमास की शुरुआत हो जाती है। आइए जानते हैं विवाह के शुभ मुहूर्त। 16 दिसंबर से खरमास की शुरुआत हो रही है, जिसके बाद 15 जनवरी से पहले विवाह के शुभ मुहूर्त नहीं है। जनवरी में 18, 20, 21, 22, 27, 28, 30 और 31 जनवरी के दिन विवाह के शुभ मुहूर्त बन रहे हैं। फरवरी में 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 13, 18, 19, 24, 25, 26 और 27 फरवरी के दिन विवाह के शुभ मुहूर्त हैं। मार्च के महीने में विवाह के पांच शुभ मुहूर्त बन रहे हैं। पहला मुहूर्त 2 मार्च का है और इसके बाद 4, 6, 7 और 11 मार्च को विवाह का शुभ मुहूर्त बन रहा है। अप्रैल के महीने में 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 और 26 अप्रैल के दिन विवाह के शुभ मुहूर्त बन रहे हैं। इस विषय में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और जानकारियों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.